कल पीएम मोदी नामांकन भरेंगे, लेकिन उससे ठीक पहले आज यानी कि रोड शो किया जाएगा और इस रोड शो को ऐतिहासिक बनाने में पूरी बीजेपी ने पूरी तैयारियां कर रखी है। ग्राफिक्स के जरिए आपको बताते हैं क्या कुछ खास इस दौरान रहने वाला है, इस रोड शो में क्या कुछ खास रहने वाला है, क्योंकि आपको बता दें छह किलोमीटर ये लंबा रोड शो रहेगा और इसके साथ ही कुल 101 वेलकम गेट बनाए गए हैं, जहां पर अलग-अलग कल्चर और अलग-अलग सांस्कृतिक चीजों से पीएम मोदी का स्वागत किया जाएगा। बात चाहे राजस्थान की की जाए, महाराष्ट्र की की जाए या फिर बात गुजरात की की जाए, अलग-अलग जो राज्य हैं वहां से टोलियां यहां पर पहुंची हुई हैं और कार्यक्रम रखे गए हैं। लंका गेट से दशाश्वमेध घाट तक ये रोड शो चलेगा। छह किलोमीटर के रोड शो में 101 वेलकम गेट बनाए हैं। पीएम मोदी के रोड शो में लाखों की भीड़ यहां पर होगी। कई केंद्रीय मंत्री भी रोड शो में शामिल इस दौरान होंगे। एनडीए के दिग्गज भी शामिल होंगे। गंगा आरती के दर्शन करेंगे pm narendra modi। तो ये पीएम मोदी का कार्यक्रम है, आपको हमने ग्राफिक्स के जरिए भी बताया। तीन बजे ये पीएम मोदी का रोड शो शुरू हो जाएगा और बीजेपी नेताओं के द्वारा ये दावा किया जा रहा है कि लगभग पांच लाख तक की भीड़ जुटाई जाएगी। लंका गेट से दशाश्वमेध घाट तक ये रोड शो चलने वाला है। तो आपको बता दें कि जो आज रोड शो होने जा रहा है उसको लेकर बीजेपी की ओर से काफी समय पहले से ही तैयारियां की जा चुकी थी। अमित शाह कल वहां पर पहुंचे थे और तमाम स्थलों का उन्होंने निरीक्षण किया था जहां से काफिला होकर गुजरेगा। बात अगर सुरक्षा व्यवस्था की की जाए तो पांच घेरे के अंदर pm narendra modi रहेंगे और इसके अलावा वो इन जो रोड शो में जो पॉइंट्स बनाए गए हैं, वेलकम गेट जो बनाए गए हैं, वहां से होते हुए जब जाएंगे तो सुरक्षा के इंतजाम रहेंगे। दशाश्वमेध घाट पर जाकर गंगा मां की आरती वो उतारेंगे, वहां पर पूजा अर्चना करेंगे, कन्याओं को खाना खिलाएंगे और इस रोड शो में एनडीए के दिग्गज भी शामिल होंगे, बीजेपी के बड़े नेता भी शामिल होंगे। 2014 को दोहराने पर पीएम मोदी की इस बार नजर है। 2014 में हर घर मोदी हर हर मोदी का नारा दिया गया था। देखना होगा कि क्या कोई नया नारा भी मिल पाता है।